तो दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ sabudana ka chila, जो कि व्रत में हम अक्सर बना करके खाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों की ये शिकायत रहती है कि ये जो sabudana ka chila है वो नहीं बनता है, या फिर पैन में ये चिपकने लगता है, या फिर ये जो है पिघलने लगता है। तो आज मैं इन सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए इस रेसिपी को आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको आपकी सारी प्रॉब्लम्स के जो हल हैं वो मिल जाएंगे और इसे आप बहुत ही आसानी से इस चीले को बना सकेंगे। तो इसके लिए आपको रेसिपी को पूरा देखना पड़ेगा, यानी कि वीडियो को फुल वॉच करना पड़ेगा और बहुत ही बारीकी से इसे समझना पड़ेगा। ये बनने के बाद कैसा लगता है खाने में और इसे बनाने में क्या-क्या प्रॉब्लम आती है, ये सब मैं आज आप सबके साथ में शेयर करूँगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा और चैनल को मेरे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। sabudana ka chila बनाने के लिए हमें यहाँ पर सबसे पहले चाहिए एक कच्चा आलू। आप चाहे तो इसके जगह पर उबला हुआ भी आलू यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम बीच से काट लेंगे क्योंकि जो ये आलू है वो साइज़ में थोड़ा सा बड़ा है। आप चाहे तो मीडियम साइज़ का एक आलू यहाँ पर ले सकते हैं या फिर दो छोटी आलू भी यहाँ पर ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आलू को जो है इस तरीके से एकदम बारीक वाले कद्दूकस से हम यहाँ पर घिस लेंगे, जिसमें एकदम बारीक वाला जो छेद होता है इसी से हमें यहाँ पर इसे घिसना है। अब देखिए यहाँ पर जो आलू है आधा मैंने यहाँ पर घिस लिया है। अब इसे फटाफट से तुरंत ही इसे हम पानी में डाल देंगे, जिससे जो आलू है वो काला ना हो। अब देखिए यहाँ पर जो आधा बाकी का आलू है उसे भी हम यहाँ पर ग्रेट कर लेंगे इस तरह से, और इसे भी घिसने के बाद हम वापस से पानी में इसे हम डाल देंगे। और इसे तुरंत पानी में डालने के बाद आप इसे तीन से चार पानी में अच्छे से धो लीजिएगा, जिससे जो इसके ऊपर जो इसका स्टार्च लगा होता है वो जो है निकल जाए। अब देखिए इसे मैंने धो लिया है और एक छलनी में इस तरह से छान करके रख लेंगे। इसका सारा पानी जो है निचोड़ लेना है। अब हम क्या करेंगे, एक कप यहाँ पर sabudana मैंने लिया है, इसे मैंने भिगा करके नहीं लिया है, ये अभी एकदम सूखा हुआ sabudana यहाँ पर मैंने लिया है। अब इसे हम भिगाएंगे बिल्कुल भी नहीं और इसे हम इसी तरह से यूज करेंगे। अब इस चीले को बनाने के लिए जो हम सबसे बड़ी गलती करते हैं वो यही करते हैं कि इसे हम जो है दो से तीन घंटे के लिए या फिर काफ़ी ज़्यादा टाइम के लिए इसे भिगा करके छोड़ देते हैं। तो वो गलती हमें यहाँ पर नहीं करनी है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका चीला बिल्कुल भी नहीं बनेगा। अब देखिए इसे हमें सिर्फ धोना है, तो मैंने इसे दो से तीन पानी से अच्छे से इसे धो लिया है, यानी कि इसका जो पाउडर लगा हुआ रहता है उसे हमें धो करके निकाल लेना है। अब इसे एक बड़े से मिक्सी जार में हम डाल देंगे और एक बार हम बिना पानी डाले इसे हम पीस लेंगे। उसके बाद हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है और इसका एक बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लेना है। यहाँ पर इस तरीके से आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा बारीक यहाँ पर पेस्ट इसका नहीं बनता है, यानी कि थोड़ा ये दरदरा ही रहता है। और आप देख सकते हैं बस इसी तरीके से हमें यहाँ पर ये चाहिए। और यहाँ पर हम-, हमें बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर पानी भी नहीं डालना है। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी भी डाल देते हैं तो ये जो आपका जो बैटर है वो अगर गीला हो गया तो भी आपका ये चीला जो है वो नहीं बनेगा।
तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर इसे ठीक ही रखना है। आप देख सकते हैं बस इसी तरीके से हमें थोड़ा सा इसे गाढ़ा रखना है। जैसा हम डोसा का बैटर बनाते हैं उससे थोड़ा सा यहाँ पर इसे गाढ़ा ही रखना है। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो साबूदाना है वो पानी के साथ मिक्स होते ही पानी को बहुत ही जल्दी सोखने लगता है। तो यहाँ पर हम फटाफट से सारा काम करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने आलू ग्रेट करके रखा हुआ था उसे हम इसके अंदर डाल के मिला लेंगे तुरंत ही। और अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ, एक हरी मिर्च यहाँ पर ले लेंगे, इसे भी डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देना है या फिर आधा छोटी चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर नमक डाला है। और थोड़ा सा पानी और डालते रहेंगे और इसे अब हम क्या करेंगे, मिक्स कर लेंगे। आप जो भी व्रत में खाते हो उस मसालों को यहाँ पर आप डाल सकते हैं और जो नहीं खाते हैं आप इनमें से उसे आप स्किप भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक छोटी चम्मच हम यहाँ पर ज़ीरा डाल देंगे और एक छोटी चम्मच हम यहाँ पर चीनी भी डाल देंगे। चीनी अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर अगर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका आएगा। अब देखिए यहाँ पर बैटर जो है वो ज़्यादा गाढ़ा हो गया था तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है। अब ये जो बैटर है इसे रखना बिल्कुल भी नहीं है सोक करने के लिए। इसे अब हम तुरंत ही इससे चिल्ला बनाएंगे इसका। अब हम क्या करेंगे, दूसरी तरफ हमने पहले से ही जो है यहाँ पर पैन एक चढ़ा दिया था और इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देंगे और तवे को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। फिर उसके बाद हम इसके ऊपर अपना ये जो बैटर है उसे हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे हम बहुत ज़्यादा पतला हम नहीं फैलाएंगे, थोड़ा सा मोटा ही हमें इसे रखना है। अगर आप बहुत ज़्यादा पतला भी फैलाते हैं तो भी ये जो आपका चीला है वो बनने के बाद जो है बिगड़ने लगेगा, यानी कि ये आपस में चिपकने लगता है। तो अब इसे हम थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे और साइड से थोड़ा सा जो है तेल या फिर घी जो भी आप पसंद करते हो उसे उसे जो है यहाँ पर डाल सकते हैं। अब इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाने पकने देंगे। अब देखिए ऊपर से जो इसकी स्किन है वो जो है ड्राई होने लगी है, थोड़ा-थोड़ा जो है ये सूख रहा है ऊपर से। अब इसे हम क्या करेंगे, इसे हम पलट देंगे इस तरीके से। देखिए आप बनाते हैं तो बहुत ही ईज़िली ये जो हमारा जो साबूदाना का जो चीला है वो बन जाता है दोस्तों। बस कुछ बातों को आपको जो है ध्यान में रखना है, जैसे कि जो साबूदाना है उसे आपको भिगाना बिल्कुल भी नहीं है, तुरंत ही लेना है, धोना है और पीस करके इसे हमें यूज़ करना है, यानी कि इसका जो चीला है वो बना लेना है। आप ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करिएगा उसे भिगाने की, वरना जो आपका चीला है वो बिगड़ जाएगा और बनेगा भी नहीं। अब आप देख सकते हैं आपके सामने है ये जो साबूदाना का जो चीला है वो बन करके तैयार हो गया है। बस इसे सेकने में थोड़ा सा समय जाता है, पर वीडियो को आप स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा या फिर यहाँ पर ही छोड़ करके बिल्कुल मत जाइएगा, इसे आप पूरा देखिएगा। लास्ट में मैं आपको बताऊंगी कि ये बनने के बाद कैसा लगता है और ये कैसा खाने में लगता है, आपको ये सारी बातें आपको बताऊंगी इस वीडियो में। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक जो है साबूदाना का चीला बना करके निकाल लिया है और दूसरा भी हम इसी तरीके से इसके अंदर डाल देंगे और इसे भी हम बना लेंगे।
दोनों साइड से अलटते पलटते हुए इसे हमें सेक लेना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ये बनते हैं दोस्तों, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लगते हैं। पर इसे जब हम बनाते हैं, यानी कि जब इसे हम सेकते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, जिसकी वजह से इसमें हमें बहुत सारी प्रॉब्लम आती है इसे बनाने में। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा तेल हम और लगा देते हैं और छोटे-छोटे पैन केक हम यहाँ पर बनाएंगे। बड़ा चीला हम नहीं बनाएंगे, छोटे-छोटे जैसे पूड़ियाँ बनाते हैं उसी तरीके से हम यहाँ पर थोड़ा सा मोटा रखते हुए इसे फैलाते हुए बना लेंगे। इससे जो हमारा जो बैटर बचा हुआ था जितना, एक बार में मैंने यहाँ पर सारा बैटर यूज़ कर लिया है और छोटे-छोटे जो है पैन केक यहाँ पर, अ, sabudana का जो है बना लिया है। अब इसे जब तक ये जो है, अ, सेक रहे हैं दोनों साइड से अच्छे से, तब तक के लिए हम क्या करेंगे कि इसकी चटनी बना लेंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ में खाई जाने वाली जो चटनी है वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मुट्ठी जो है पुदीना लिया है और एक मुट्ठी हम यहाँ पर धनिया ले लेंगे, हरी धनिया की पत्तियाँ, दो हरी मिर्च हम यहाँ पर ले लेंगे और एक मुट्ठी के करीब मैंने यहाँ पर सिंगदाना लिया है, यानी कि मूंगफली, और इसे थोड़ा सा जो है मैंने यहाँ पर रोस्ट कर लिया था, यानी कि इसे भून लिया था थोड़ा सा। और स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे। ये इस चटनी को हम उपास में खाएंगे, इसलिए इसमें हम सेंधा नमक का यूज़ कर रहे हैं। और एक इंच हम यहाँ पर अदरक का टुकड़ा भी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल करके इसका हम अच्छा सा जो है यहाँ पर पेस्ट बना लेंगे, यानी जैसे हम चटनी बनाते हैं बस वैसे ही हमें इसे पीस लेना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो चटनी है बहुत ही टेस्टी सी चटनी यहाँ पर बन करके तैयार है। आप चाहे तो इसके ऊपर तड़का भी लगा सकते हैं, पर अगर उपास में थोड़ा कम तेल खाया जाए तो ही बेटर होता है। तो हम इस चटनी को ऐसे ही निकाल लेंगे। और यहाँ पर देखिए जो sabudana का जो हमारा पैन केक है वो भी बन गया है, यानी छोटे-छोटे से जो हमारे चीले हैं वो भी बन करके तैयार हो रहे हैं। और इसे आप मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाइएगा, बिल्कुल भी स्लो आंच पे मत पकाइएगा, वरना काफ़ी ज़्यादा समय जाएगा इसे पकने में। और देखिए यहाँ पर जो हमारा चीला है वो बन करके सभी जो है बन करके तैयार हो गया है। अब देखने में तो ये काफ़ी ज़्यादा, अ, जो है टेस्टी लग रहा है दोस्तों, लेकिन मैं अब इसके अंदर की आपकी पूरी जानकारी दूंगी। देखिए यहाँ पर जो चीला है छोटे-छोटे वाले जो हैं वो तो ठीक हैं, लेकिन जो बड़े वाले हैं वो देखिए ये जो है प्लेट में, जिस भी प्लेट में आप रखेंगे इसे, वो जो है इसके अंदर जो है चिपकने लगेंगे। इसकी यही जो है ख़राब बात होती है इस चीले की। ये बात आपको कोई नहीं बताएगा दोस्तों, सब आपको रेसिपी ही बताएंगे और अच्छी-अच्छी बातें ही बताएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर पूरी जानकारी आज आपको दी है। अब देखिए ये जो है अगर आप इसे फोल्ड करते हैं तो भी ये चिपकते हैं और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होने की वजह से ये थोड़ा सा जो है ऐसा गीला गीला सा लगता है खाने में। और यहाँ पर देखिए ये प्लेट से जो है चिपक गया था, इसे मैंने अच्छ-, अच्छे से जो है यहाँ पर निकाल लिया है। और अगर आप इसे स्टील के बर्तन में रखते हैं या फिर स्टील के प्लेट में रखेंगे तो उसमें ये और भी ज़्यादा जो है ये चिपक जाता है। अब देखिए जो छोटे वाले हैं और थोड़े से मोटे हैं वो आसानी से जो है, अ, निकल जाते हैं प्लेट में से, ये ज़्यादा नहीं चिपकते हैं। पर जो अगर आप बड़े बनाएंगे एकदम पतले पतले, वो एकदम से जो है चिपकने लगते हैं, आपस में भी चिपक जाते हैं और ये बर्तन से भी चिपक जाएंगे।
अब आप देख सकते हैं कि क्या आपको ये चीला जो है बनाने में अच्छा लगेगा या फिर खाने में अच्छा लगेगा। खाने में इतना बुरा इसका टेस्ट नहीं आता है क्योंकि हम इसे साबूदाना और आलू से बनाते हैं तो टेस्ट में ये काफ़ी अच्छा रहता है। लेकिन मैं यहाँ पर आप सबको जो है बताऊँगी कि अगर आपको बनाना है तो आप इससे अच्छा जो है इसे साबूदाना का वड़ा बना लीजिए या फिर साबूदाना की खिचड़ी बना लीजिए अगर आप व्रत में खाना पसंद करते हैं तो। क्योंकि ये इसे बनाने में जो है मेरा जो है टोटल डेढ़ घंटा चला गया इस चिले को बनाने में। तो डेढ़ घंटे से बेटर है कि आप आधे घंटे में इसका वड़ा बना करके खा सकते हैं या फिर sabudana ki Khichdi भी बना के खा सकते हैं। और ये देखने में भी उतना कुछ खास नहीं लग रहा है, थोड़ा सा ऑयली सा भी लग रहा है। तो मैं अगर आप मेरी बात मानेंगे तो इस चीले से लाख गुना अच्छा आप इसका वड़ा बना करके खाइए, जिसे हम भिगा करके और आलू के साथ में मिक्स करके बनाते हैं। उसकी भी रेसिपी मैं बहुत ही जल्द आप सबके साथ में शेयर करूँगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट जो है क्लियर हो गए होंगे और अब आप आप भी जो है आसानी से साबूदाना का चीला यहाँ पर बना करके खा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये जानकारी और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.